Hi guys, so welcome back to another video. I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। वैसे गाइस आज है ट्वेंटी थर्ड जुलाई और आज बजट अगेन आप लोगों ने तो दुनिया भर का वीडियोस तो देख ही लिया होगा। मैंने ये वीडियो थोड़ा लेट अपलोड किया गाइस, थोड़ा मैं बिज़ी हो गया था थोड़ा सा लाइक you know personal कामों में, बट अपडेट मैं दूंगा, ट्वेंटी थर्ड का भी दूंगा, आज का ट्वेंटी थर्ड का भी दूंगा, ट्वेंटी फोर्थ का भी दूंगा। वीडियो थोड़ी आगे पीछे आएंगी, थोड़ा सा टाइमिंग में आगे पीछे होगा, बट मैं कवर कर लूँगा। लेकिन गाइज आप लोग पहले तो सबसे पहले कमेंट्स में बताओ गाइज, बजट पे क्या बैंड बजी कि नहीं आप सबकी भी, मतलब आ, क्या बोलूँ मैं, बैंड बजी मतलब देखो मैं किस सेंस में बोल रहा हूँ कि क्या बोलूँ मैं अभी। देखो लॉन्ग टर्म पे टेन परसेंट जो था उसकी जगह पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट किया है, और वन लाख जो पहले माफ़ करते थे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे, अभी उसकी जगह one lakh twenty five thousand rupees के अराउंड जो कि है, जितना मैंने न्यूज़ में सुना है। भाई पर्सनली मेरी राय पूछोगे तो डेफिनेटली यार अच्छा नहीं लगा। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में ट्वेल्व पॉइंट फाइव तो नहीं करना चाहिए था। और अभी तो आ, अब ये भी रूमर्स है क्या है, बट आने वाले टाइम पे ऐसा बोल रहे हैं कि ये भी और बढ़ेगा। अब वो बढ़ेगा जब बढ़ेगा बात की बात है गाइस, बट हम क्या करें अब ये सब चीज़ में यार। देखो इन्वेस्टमेंट करना तो हम बंद नहीं कर सकते, क्योंकि देखो क्या बोलूँ मैं अभी आपको, मैं तो फिलहाल देखो डेफिनेटली बुरा और डिसअपॉइंटमेंट तो हुआ हूँ मैं पर्सनल लेवल पे, अगर मुझसे पूछो तो अच्छा तो नहीं लगा मुझे ट्वेल्व पॉइंट फाइव हुआ है ये जो। अब आप लोग कमेंट्स में बताओ गाइज, आप लोग को क्या ये सही लगा है या बुरा लगा है, आप लोग बताओ अपना भी थॉट्स। मुझे पता नहीं यार, अब अब ये लॉन्ग टर्म पे ही पता चलेगा ये अच्छा है या बुरा है या क्या है, जो भी है। मैं अभी फ़िलहाल देखो यार टेन परसेंट, बट इससे हमें पता चल चुका है कि आने वाले टाइम पे सिर्फ इन्फ्लेशन नहीं, अगर लॉन्ग टर्म पे long term capital gain, long term capital gain tax ऐसे ही अगर और भी बढ़ता रहा तो यार देखो इन्वेस्टमेंट अमाउंट तो फिर आने वाले टाइम पे बढ़ाना भी पड़ेगा अच्छे अच्छा खासा, बिकॉज देखो टैक्स इतना रहेगा और इन्फ्लेशन भी रहेगा, तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म पे एक करोड़ भी, वैसे तो खैर एक करोड़ से आप वैसे भी लाइक you know बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली फ्री तो हो नहीं पाते, बट you know एक गोल तो होता ही है guys, you know one crore amount एक रीच करने का। और एक बार आप वन करोड़ अमाउंट हम रीच हो जाते हैं, उसके बाद से वहाँ से वो कंपाउंडिंग हो के अगर हम उसको करते रहें तो और अच्छा खासा ग्रोथ मिल सकती है उसके बाद से। बट अभी फ़िलहाल पर्सनली देखेंगे गाइस तो डेफिनेटली ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट बहुत ही मतलब मैं क्या बोलूँ। और शॉर्ट टर्म पे ट्वेंटी परसेंट किया है, पंद्रह परसेंट जो था यार, देखो शॉर्ट टर्म पे किया वो मुझे लगता है कि एक बार वो चल भी जाता है यार, मतलब उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसा, क्योंकि इससे मतलब शॉर्ट टर्म वाले जो शॉर्ट टर्म में लेके बेच रहे थे वो चीज़ को कंट्रोल में करने के लिए मेरे हिसाब से अगर, या करने के लिए भी नहीं, या जो भी है फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट वो किया भी था तो एक बार वो भी ठीक था, बट लॉन्ग टर्म के लिए यार मैं भी सीरियसली बोलूँ तो मुझे भी यार समझ में नहीं आया ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब वो लॉन्ग टर्म पे हम सबको पता चलेगा ये हमारे लिए अच्छा है या बुरा है, जो भी है, बट एनी विच वे अभी तो फ़िलहाल अच्छा नहीं लगा देख के ट्वेल्व पॉइंट फाइव हुआ है। बाकी गाइज आप लोग कमेंट्स में बताओ आप लोग को ये कैसा लगा न्यूज़ जब से आया है बजट में कि long term capital gain tax में ट्वेल्व पॉइंट टेन परसेंट जो पहले लगता था वो लॉन्ग टर्म में अब वो लगेगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। आप लोग बताओ। बाकी वीडियो को गाइज यू नो और लंबा यहाँ पे नहीं करते हैं, फिलहाल बजट था तो मेरे मन में था तो मैंने सोचा आप लोग से भी मैं शेयर कर लूँ अपनी फीलिंग्स की मुझे कैसा लग रहा है। बाकी आप लोग भी शेयर करो फीलिंग्स अपनी कमेंट्स में, आप लोग को कैसा लगा, अच्छा बुरा जो भी है। बाकी गाइज बात करें आज अपडेट आया है फिलहाल कुछ नहीं तो यार यहाँ तो मुझे रिटर्न आया है 0.68% का mutual fund में और seven thousand six hundred and twenty six rupees के अराउंड पॉजिटिव में है। टोटल रिटर्न देखेंगे तो अभी गाइस thirty six point five nine percent है। गाइस यार अच्छा ही रिटर्न है, मतलब अभी भी वापस ऊपर ही आया है, नीचे जो गया था अभी वहां से थोड़ा ऊपर आया है। एक्स आई आर आर दिखा रहा है fifty four point seven eight percent. अब देखते हैं आगे ये ऊपर यहाँ से जाता है नीचे। अब अपना दोनों आज मैं mutual fund portfolio भी दिखाता हूँ और दोनों मेरा स्टॉक portfolio भी दिखाता हूँ। और गाइज जो लोग पहली बार वीडियो में आए हैं, मैं डेली बेस पे ऐसे ही mutual fund portfolio, stock portfolio में इन्वेस्टमेंट करता हूँ। लास्ट वन ईयर से कर रहा हूँ। मेरा फर्स्ट गोल है वन करोड़ अमाउंट रीच करने का। आ, अब तो कभी-कभी ऐसा लग रहा है मन में कि एक करोड़ अमाउंट से भी और बड़ा करे, बट ठीक है अभी देखते हैं, पहले वन करोड़ तो हो जाए। अभी तो फिलहाल आज के डेट में वन करोड़ भी नहीं है, तो देखते हैं अब कब तक होता है वन करोड़ अमाउंट रीच होता है। बट फिलहाल guys you know be positive, सब लोग पॉजिटिव रहो। इन्वेस्टमेंट अब क्या बोलूँ मैं, करते रहो। लाइक देखो ना, हर नेगेटिविटी में हमें पॉजिटिव रहना है। आई होप फ्यूचर में कुछ अच्छा ही होगा, जो भी होगा। और आप लाइक you know focus करो गाइज, you know मैं डेफिनेटली मैं भी जानता हूँ ये बोलना बहुत लाइक बहुत ईजी है कि आप फोकस करो करंट करंट सिचुएशन में, लाइक you know अपने इनकम बढ़ाने पे वगैरह, ये वो फलाना ढिमकाना जो भी है। डेफिनेटली आपको ये करनी भी चाहिए अपने पर्सनल लेवल पे, अपनी personal wealth in day to day base पे उसको इंक्रीज करने में फोकस करो, खुद के ऊपर लाइक you know investment करो, ये सब चीज़ें सही है अपनी जगह पे। बट अब देखो गाइज, अब तो सीरियसली आपको अपने पे वर्क हमें सबको करना पड़ेगा, सो दैट यू नो हम इन इनकम ही इतना अपना बढ़ा ले ताकि अपना इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा हो, ताकि लॉन्ग टर्म पे पंद्रह परसेंट साढ़े बारह परसेंट आज हुआ, आगे पंद्रह बीस पच्चीस तीस टका जो भी हो, तो यार उस हिसाब से ही प्लानिंग करो तो बहुत सही है। अगर आने वाले टाइम पे बढ़ेगा भी तो आप पहले से ही उस हिसाब से इन्वेस्टमेंट करो। और डेफिनेटली ये मेरा बोल देना बहुत आसान है, बट ये जो करने वाला है, जो बंदा इन्वेस्ट कर रहा है एक एक रुपया बचा के, क्योंकि मैं भी एक साल से कर रहा हूँ इन्वेस्टमेंट, तो कैसे कैसे कर रहा हूँ हम सब जानते हैं गाइस, कोई एक हज़ार करता है मंथली, कोई लाख रुपया करता है, कोई पाँच सौ करता है, कोई सौ करता है, कोई दस हज़ार करता है, कोई बीस हज़ार करता है। तो एक एक पैसा बचा के इन्वेस्टमेंट करना कोई लाइक यू नो ऑलरेडी बहुत हार्ड वर्क वाला चीज़ ही है, बिकॉज हम अपनी चीज़ें बहुत सारी कट करके इन्वेस्टमेंट लाइक फालतू के खर्चे कट करके जो हम इन्वेस्ट करते हैं, बहुत लोग तो अब बहुत ज़्यादा भी सेविंग करके इन्वेस्टमेंट करते हैं ताकि जल्दी से जल्दी गोल रीच हो जाए। बट अभी थोड़ा गाइज यू नो गाइज आप लोग थोड़ा बी पॉजिटिव, सब लोग पॉजिटिव ही रहो और नेगेटिव रह के कोई मतलब नहीं है। आप पॉजिटिव माइंडसेट से रहो, हम इन्वेस्टमेंट के साथ साथ ये भी फोकस करें कि हमें अपना डे टू डे बेस पे या लाइफ में अपने करंट वेल्थ को भी बढ़ाने पे फोकस करना है। अब वो होगा नहीं होगा वो एक टाइम की बात है गाइस, बट आप लोग और हम सब मिलके यही अपना फर्स्ट गोल रखें और साइड बाय साइड जितना पैसा फिर इन्वेस्टमेंट भी करते रहे और पॉजिटिव रहो गाइस। अब मैं क्या बोलूँ इसमें कि डेफिनेटली बहुत लोग को बहुत डिसअपॉइंटेड, बहुत डिसअपॉइंट भी हुआ है बहुत लोगों को। मैं भी लाइक यू नो वीडियोस देख रहा हूँ तो काफ़ी लाइक यू नो ये आजकल चल रहा है, लोग लोगों का फीडबैक बहुत ख़राब आ रहा है ये सब जब से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स पे ट्वेल्व टेन परसेंट से ट्वेल्व पॉइंट फाइव किया है। तो ठीक है, अब देखते हैं अब आने वाले टाइम पे जो भी रहेगा। बाकी गाइज अभी बात करूं मैं आपको अपना दूसरा दिखाऊं आपको मैं अपना ये stock portfolio and mutual fund का तो आगे दिखाता हूं। तो गाइज ये रहा मेरा स्टॉक portfolio, इसमें वन थाउजेंड, वन थाउजेंड बोल रहा हूँ, sorry, one lakh thirty seven thousand six hundred rupees के अराउंड इन्वेस्टमेंट किया है। अभी ये नेगेटिव पे आया है गाइज आज का, जो कि बजट के दिन गिरा है, पता नहीं मेरा स्टॉक्स में तो गिर गए हैं जो इसमें मैंने इन्वेस्टमेंट किया है। वन डे में आज मेरा डाउन हुआ है 4.65% के अराउंड माइनस में गया है और टोटल रिटर्न मेरा अभी माइनस में दिखा रहा है 4.44%। बाकी गाइज आप लोग कमेंट्स में बताओ आपका mutual fund and stock portfolio दोनों पॉजिटिव में गया है या नेगेटिव में। मेरा mutual fund तो पॉजिटिव में गया है, बट स्टॉक्स में जो इन्वेस्टमेंट किया मैंने उसमें आज नेगेटिव दिखा रहा है। और ये मेरा दूसरा mutual fund portfolio है, इसमें मैंने मई मंथ में ही किया था स्टार्ट इन्वेस्टमेंट, यही साल में 2024 में। तो इसमें 3.2 ज़ीरो परसेंट का three point two zero percent का गेन्स है। तो ये पॉजिटिव में है अभी भी। बाकी ये रहा मेरा गाइस दूसरा स्टॉक portfolio, इसमें टू लाख फिफ्टी थाउज़ेंड के अराउंड अमाउंट मैंने इन्वेस्ट किया है। तो टोटल रिटर्न दिखा रहा है अभी माइनस में, इसमें 1.19 परसेंट का माइनस है ये। थोड़ा चैनल का भी अब रिव्यू कर लेते हैं। 4245 सब्सक्राइबर हो गए हैं गाइस। जो लोग चैनल पे पहली बार देख रहे हैं वीडियो अभी तक देखें और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। मैं ऐसे ही videos day to day base पर अपडेट करते रहता हूँ mutual fund portfolio, stock portfolio के रिलेटेड। सो जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं लॉन्ग टर्म पे, लाइक you know guys आपको चैनल से डेफिनेटली कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा। लॉन्ग टर्म पे पॉजिटिव में कितना रिटर्न्स मिलता है, नेगेटिव पॉजिटिव जो भी है, कंपाउंडिंग में आपको ऐसे ही डे टू डे बेस में अपडेट देता हूँ तो कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा आपको। बाकी गाइज चलो अब बात करते हैं आज का वन डे इनकम कितना आया है जुलाई में यूट्यूब का। ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई का दिखा रहा है वन डे का इनकम 0.53 डॉलर और अब तक जुलाई मंथ का देखेंगे तो 11.42 डॉलर के अराउंड दिखा रहा है गाइज। तो वन डॉलर इक्वल्स टू कितना रुपीज में गाइज उसे कन्वर्ट कर लेना तो एक आइडिया मिल जाएगा। सो, इन्होंने कमेंट किया today my stock portfolio minus minus में दिया इनकम 1.85 परसेंट के अराउंड। सो माइनस में दिया है, नेगेटिव में। आई होप आप बहुत अच्छे से ट्रैक कर रहे होंगे स्टॉक को। चलो गाइज फिर वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। एंड गाइज ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाना, ज़्यादा दिखाना गाइज, लेकिन कभी भी कम मत दिखाना। एंड गाइज ये साल टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर का टारगेट है तो दिसंबर एंडिंग से पहले करवा लेना गाइज, इतना सपोर्ट दिखाओ। बाकी आप लोग अपना
ख्याल रखो, ध्यान रखो। Bye and take care.